हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, अगर आप भी अपने whatsapp पर बिजनेस करना चाहते हो और उसमें आप किस तरीके से आपके जो प्रोडक्ट है उसकी category सेलेक्ट करना चाहते हो, catalogue लगाना चाहते हो, अपना बिजनेस लोगों के साथ में शेयर करना चाहते हो, अपना कॉन्टैक्ट नंबर, दोस्तों क्विक रिप्लाई और दोस्तों बहुत सारे जो फीचर्स आते हैं whatsapp business के अंदर, वो सारे के सारे दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीटली बताऊंगा, वो भी स्टेप बाय स्टेप। अगर आप किसी को अपने ऑफिस में विजिट करवाना चाहते हो तो वो भी यहाँ से हो सकता है। अगर आप किसी को कॉन्टैक्ट में मोर डिटेल फॉर कॉन्टैक्ट ऐसा भी करके डाल सकते हो दोस्तों। और catalogue सबसे बेस्ट लगा जिसमें आप whatsapp के प्रोफाइल में जाके उसका प्रोडक्ट, उसका catalogue, उसकी category, सारी चीज़ें दोस्तों आप देख सकते हो। वो कैसा करोगे उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ Anam Logic यानी कि इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबा देना है। और दोस्तों आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो और मुझसे क्वेश्चंस कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों मेरा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है नॉलेज ऑफ आसिम, वहां पे भी विजिट करके वहां पे भी दुनिया भर के शॉर्ट्स वीडियो जो आपका भाई वहां पे बनाता है तो उसे भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब आते हैं दोस्तों टॉपिक की तरफ। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, बिजनेस प्रोफाइल में चला जाना है। यहाँ पे बिजनेस प्रोफाइल में जाने के बाद सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके जो बिजनेस है उसकी इंफॉर्मेशन दे देनी है। सबसे पहले आपको नाम डाल देना है, उसके बाद उसका डिस्क्रिप्शन लिख लेना है। जैसे कि मैंने बिजनेस का नाम Anam Logic डाल दिया है और उसके बाद दोस्तों मैं क्या काम करता हूँ उसका डिस्क्रिप्शन मैंने डाल दिया है कि ऑल लीगल डॉक्यूमेंट्स वर्क, यानी जितने भी लीगल डॉक्यूमेंट्स वर्क होते हैं वो मैं करता हूँ। उसके बाद दोस्तों लीगल सर्विस एंड लीगल ये category आपको सिलेक्ट करनी है। बहुत सारे लोग इसके ऊपर अगर सिलेक्ट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए उनको category नहीं मिलती है। तो सिंपल जो ऊपर जो सर्च का ऑप्शन उनको दिखाई दे रहा है उसके ऊपर अगर वो सर्च करेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे लीगल सर्विस यहाँ पे कहीं पे भी नहीं मिल रही थी, लेकिन मैंने सर्च किया तो लीगल सर्विस और लीगल यहाँ पे आ गया है। यानी कि आपको अगर आपका जो भी प्रोडक्ट कोई भी सर्विस आप देते हो, कोई भी एसोसिएट दो जो आपका हो, वह यहाँ पे अगर नहीं मिलता है तो आप सिंपल सा सर्च करके यहाँ पे ऐड कर सकते हो अपनी category को, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऐड करने के बाद सिंपल सा आप सेव कर दोगे तो यहाँ पे वो शो करने लग जाएगा। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका एड्रेस डाल देना है और यहाँ पे सेट लोकेशन ऑन मैप के ऊपर क्लिक करके आपका लोकेशन सेट कर देना और इसके बाद सिंपल से आपको क्या करना है, सेव कर देना है, ठीक है। सेव करने के बाद उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो ऑफिस का टाइमिंग है वो यहाँ पे आपको सेट करना है। जैसे कि आप सिलेक्ट करते हो यहाँ पे शेड्यूल के ऊपर जैसे ही आप जाओगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि open for selected hours, always open या बाय अपॉइंटमेंट ओनली करके। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज समझने जैसी है कि सबसे पहली चीज है ओपन फॉर सिलेक्टेड हार्स, यानी कि ओपन जो आपका आपका जो ऑफिस है जहां पे लोग विजिट करेंगे तो वो आपका जो ऑफिस है कौन से टाइम से लेकर कौन से टाइम तक ओपन रहता है। उसके बाद क्या आपका ऑफिस हमेशा ओपन रहता है। उसके बाद कोई अगर हम अपॉइंटमेंट देंगे तो ही आपको आना जरूरी है, आप विजिट कर सकते हो। ये तीनों में से कोई भी एक सिलेक्ट करना है। तो मेरी ऑफिस तो ओपन फॉर सिलेक्टेड हार्स के ऊपर मैं क्लिक करता हूं और उसके बाद यहाँ पे टेन लिखा हुआ है, ठीक है। यानी इसका मतलब कि मेरी ऑफिस जो दस बजे से ओपन होती है उसके बाद छह बजे तक उसका जो टाइमिंग छह बजे का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, टाइमिंग सिलेक्ट कर लेना है। तो इसी तरह आपका ऑफिस जो है Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे तक मेरा जो ऑफिस है वो ओपन रहता है और संडे को क्या रहता है, क्लोज रहता है। अगर आपका ऑफिस संडे को भी ओपन होता है तो दोस्तों यहाँ पे संडे भी ओपन कर लेना। अगर बंद रहता है, संडे को क्लोज होता है तो इसको क्या करना, बंद कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, आपको ये इतना सेटिंग करने के बाद ऊपर जो सेव का बटन आपको दिख रहा है वो वहाँ पे जाके आपको क्या करना है, सेव कर देना है। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको शो करेगा कि मंडे टू सैटरडे तक आपकी ऑफिस ओपन रहती है टेन टू सिक्स तक। उसके बाद संडे क्या होती है, क्लोज होती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो ईमेल आईडी है वो आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से डाल देना है और उसके बाद यहाँ पे आपकी जो वेबसाइट की लिंक है वो डाल देना है। और दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस करना है तो ये जो नंबर दिया हुआ है double eight double six double five zero nine one nine, इसके ऊपर कॉल करके आपका जो लीगल डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो काम है उसके लिए आप यहाँ पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपकी कोई भी अदर वेबसाइट है, जैसे वेबसाइट नहीं हो तो आपका फेसबुक पेज हो, फेसबुक का लिंक हो, उसके बाद आपका कोई यूट्यूब चैनल हो तो वो भी ऐड अनदर वेबसाइट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों बात आती है आपका जो प्रोडक्ट है, यानी कि सबसे अच्छी चीज़ दोस्तों मुझे यही लगती है कि कोई भी बंदा अगर आपसे बात करने की कोशिश करेगा वो आपके प्रोफाइल को पहले चेक करेगा, वहां पे आपके जो प्रोडक्ट है दोस्तों वहां पे आपको दिख जाएगी। जैसे जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं कोई ओपन करता हूं तो यहाँ पे मुझे बोलता है कि आपका जो न्यू आइटम है वो यहाँ पे क्या करो, ऐड कर लीजिए। ऐड न्यू आइटम के ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको ऐड इमेज के ऊपर क्लिक करने को कहा जाता है। लेकिन दोस्तों इससे पहले एक और आता है फीचर्स, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके वो ये, ये आने से पहले जैसे आप इसके ऊपर अगर क्लिक करते हो ना तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि बिजनेस डिटेल सबसे पहले फिल कर देना है। अगर ये जब तक आप कंप्लीटली क्लियर नहीं करोगे तो जब तक ये आपका जो catalogue का जो प्रॉब्लम है दोस्तों बहुत सारे लोगों को आती है, ये प्रॉब्लम क्या है सॉल्व नहीं होगी, ये बात ध्यान में रखना है। तो आप लोग क्वेश्चन करोगे कि भाई ये तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो, क्योंकि catalogue ओपन करते हैं तो ये हमको शो नहीं करता है। जैसे ही आप यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट को अगर आप ओपन करोगे ना, जैसे ऐड न्यू के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो ये तो डायरेक्ट देखिए मेरा तो ऐसा खुल जाता है क्योंकि मैंने वो सारी प्रॉब्लम पहले सॉल्व कर दी है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि ये जो बिजनेस डिटेल है ना इसको फिल कर देना है। बिजनेस डिटेल में अभी क्या क्या डालना है, आपका जो बिजनेस का नाम है वो डाल देना है और आपका किस टाइप का बिजनेस है, यानी मेरा लीगल फर्म का बिजनेस है तो यहाँ पे क्या करूंगा लीगल फर्म मैंने डाल दिया। उसके बाद आप कहाँ का एड्रेस है तो यहाँ पे आप अपने ऑफिस का पूरा एड्रेस भी डाल सकते हो। मैं तो बस दिखाने के लिए यहाँ पे सूरत डाला है, लेकिन आप क्या है कि पूरा के पूरा एड्रेस भी अपने ऑफिस का डाल सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कस्टमर केयर आपका हो तो यहाँ पे आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपका मोबाइल नंबर डाल देना है और यहाँ पे अगर आप, अगर आपका ऑफिस का लैंडलाइन नंबर है तो वो डालना है। अगर आपके ऑफिस का लैंडलाइन नंबर नहीं है तो इस न, जो आपका मोबाइल नंबर है वो भी यहाँ पे डाल सकते हो, लेकिन खाली मत छोड़ना। अगर खाली छोड़ोगे तो आपका जो catalogue है वो ऐड नहीं होगा, ये बात ध्यान में रखना। ये डालने के बाद दोस्तों आपका जो ईमेल एड्रेस है वो डाल देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे उसके बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एडिट ग्रीवेंस ऑफिसर इंफॉर्मेशन, इसके ऊपर क्लिक कर लेना। इसके ऊपर क्लिक करके भी इसका क्या है कि पूरा के पूरा डिटेल भरना है, एक भी चीज़ आपको ब्लैंक नहीं छोड़ना है। अगर इसमें से अगर आप एक भी चीज़ ब्लैंक छोड़ोगे तो साइड में एक नेक्स्ट का बटन आता है तो वो नेक्स्ट का बटन ओपन नहीं होगा, ये बात मेरी ध्यान में रखना क्योंकि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं। तो ये आपको यहाँ पे नाम भी लिखना है, आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर भी डालना है। अगर लैंडलाइन नंबर आपका नहीं है तो आपको यही मोबाइल नंबर आपको लैंडलाइन नंबर में भी डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल भी आपको डाल देना है। ये सारी चीज़ें अगर आप फिल करोगे उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का बटन आएगा और जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे सारी चीज़ें भरने के बाद तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट है वो ऐड करने को कहा जाएगा। तो यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट आपको ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके जो गैलरी में अगर आपकी इमेज है तो गैलरी में आपको चला जाना है और आप जो भी प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हो वो प्रोडक्ट यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने जो पासपोर्ट की सर्विस है वो यहाँ पे मैंने डाल दी है, ठीक है। अगर आपको भी कोई भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी तकलीफ हो तो मैंने आपको नंबर बता दिया कि ये नंबर पे आप कॉल करके अपने जो अपने जो भी रिलेटेड आपसे रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आधार हो, पैन हो, उससे रिलेटेड कोई भी सर्विस अगर आप चाहते हो तो आप वो नंबर पर कॉल कर सकते हो। जैसे कि अभी अभी मैं पासपोर्ट की सर्विस है, यानी कि आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, अगर वैसे तो हर डॉक्यूमेंट सरकार की तरफ से ही बनती है, लेकिन हम क्या है कि सलाह सूचन उसको करते हैं कि इस तरीके से ये डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको न्यू पासपोर्ट बनाना है, पासपोर्ट रिन्यू करवाना है, पैन कार्ड नया बनाना है, उसमें कुछ चेंजेस करवाना है, तो दोस्तों वो सारी चीज़ें के लिए सलाह सूचन के लिए आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो जो कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये सारी सर्विसेज हम देते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि अगर आपका जो आइटम नाम है वो यहाँ पे आपको क्या करना है, लिख लेना है। उसके बाद जो नाम आपको, जैसे कि आप पासपोर्ट की सर्विस दे रहे हो तो यहाँ पे सिंपल सा पासपोर्ट लिख देता हूँ, ठीक है। पासपोर्ट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप उसका प्राइस क्या है वो आपको लिख लेना है, ठीक है। प्राइस भी डालना दोस्तों बेहद ज़रूरी है, उसका भी एक रीज़न है, क्योंकि प्राइस डालोगे तो लोग क्या हो गया, अगर आपका जो प्राइस है वो अगर उनको रीजनेबल लगेगा, क्योंकि आपको भी पता है कस्टमर चार जगह इंक्वायरी करके ही आपके पास आता है, अगर आपका प्राइस एकदम रीजनेबल रहेगा वो आपसे कॉन्टैक्ट ज़रूर करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्राइस भी डाल देना, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन अच्छी तरीके से लिख लेना ताकि वो अट्रैक्टिव लगे करके, ठीक है, और सही तरीके से डिस्क्रिप्शन लिखना। ये ऑप्शनल है, वो आपके ऊपर डिपेंड है, आप लिखना चाहते हो कि नहीं लिखना चाहते हो वो आपके ऊपर डिपेंड है, ये ऑप्शनल है। इसके बिना अगर आप अगर सेव कर दोगे तो भी catalogue आपका शो करेगा। उसके बाद लेकिन ये डालना जरूरी है कि कंट्री ऑफ ओरिजिन, तो ये दोस्तों ये इंडिया में मैं रहता हूँ तो इंडिया आप डाल के कंफर्म यहाँ से कर देना है। और जैसे ही मैं कंफर्म करूँगा और यहाँ पे जो सेव का बटन है दोस्तों, सेव यहाँ पे मैं क्या करूँगा, कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि पासपोर्ट जो है मेरी सेव हो गई है। ये ग्रीन कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों ये रिव्यू में चला जाएगा, ठीक है। रिव्यू में जैसे ही पास हो जाता है ये आपको क्या करेगा, आपके जो प्रोफाइल है बिजनेस प्रोफाइल, जैसे कि आप साइड में देख सकते हो कि बिजनेस प्रोफाइल में इस तरीके से आपको शो होने लग जाएगा, ठीक है। प्राइस डालोगे तो प्राइस भी नीचे क्या होगी, शो होने लग जाएगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, मैंने अभी वीडियो में पहले बताया था कि भाई आप क्या कर सकते हो, क्विक रिप्लाई भी कर सकते हो। उसका मतलब दोस्तों ये होता है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बाहर निकलूँ, अगर आप कोई काम में बिजी हो, ठीक है, और आपको सामने वाले को रिप्लाई भी करना है, अगर कोई बंदा कोई जैसे कि पासपोर्ट ही मैंने डाला है और उससे सर्विस से रिलेटेड अगर कोई बंदा आपको whatsapp पे मैसेज करता है, तो अगर आप कोई मीटिंग में बिजी हो या कहीं पे बिजी हो, आप जवाब नहीं दे सकते उसको, तो आपको क्या करना है कि ऑटोमेटिक रिप्लाई भी यहाँ पे रख सकते हो। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए अवे मैसेज जो लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद अगर इसको अगर आप ऑन कर देते हो ना तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि thank you for your your message, we are unavailable right now but we respond as soon as possible. यानी कि अगर ये सर्विस ऑन करके अगर आप यहाँ पे सेव कर देते हो, अगर आप कोई भी मीटिंग पे अगर बैठे हुए होगे तो ये thank you for your messages का जो रिप्लाई है वो ऑटोमेटिकली उसके पास चला जाएगा। तो वो समझ जाएगा कि अभी ये बंदा कोई मीटिंग में या कोई अर्जेंट काम में बैठा हुआ है, जैसे वो फ्री होगा तो मुझे मैसेज ज़रूर कर देगा। तो इससे भी क्या होता है कि बिजनेस के ऊपर बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है और लोग ज़्यादा जुड़ने पर आप पे क्या हो गए, मजबूर हो जाएंगे, ठीक है। तो आपके पास से ज़्यादा वर्क आने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप शेड्यूल भी कर सकते हो या तो सेंड एवरीवन। अगर आप खाली बिजनेस से रिलेटेड ही अगर ये काम करना चाहते हो, यानी ज़्यादातर whatsapp business तो बिजनेस से रिलेटेड ही होते हैं और इसमें जो भी बंदा अगर आपको कोई मैसेज करता है तो वो बिजनेस से रिलेटेड ही मैसेज करेगा। तो आप इससे रिलेटेड भी आप क्या कर सकते हो कि ऐसा यहाँ पे आप पेंसिल के बटन के ऊपर जाके चेंज भी कर सकते हो या तो ये भी रखना चाहते हो तो ये भी रख सकते हो। और यहाँ पे सेव करना मत भूलना, क्योंकि बहुत सारे लोग ये तो ऑन कर देते लेकिन सेव करना भूल जाते हो, फिर बाद में कमेंट्स करके पूछते हो कि भाई ये ऐसी प्रॉब्लम क्यों आ रही है, लेकिन ये इसको ऑन करने के बाद यहाँ पे सेव करना ज़रूरी है, ठीक है। अब दोस्तों क्या करना है, सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऑटो रिप्लाई का तो हो जाएगा, यहाँ पे अभी मुझे सेव नहीं करना है, मैं खाली आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इसको डिस्कार्ड कर दूंगा। और उसके बाद अगर आपको किसी को क्विक रिप्लाई देना है, कोई बंदा अगर चाहता है कि मुझे क्विक रिप्लाई मिले, तो दोस्तों क्विक रिप्लाई के लिए आपको यहाँ पे चला जाना है। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जो प्लस का जो आइकन दिखाई दे रहा है ना, इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको है ना, अगर आपको अगर कोई भी बंदा अगर पूछता है और आपको खाली उसको क्विक रिप्लाई में ऐसा बोलना है more information for this number, ठीक है, कॉन्टैक्ट this number, अगर ऐसा लिख के आप डाल दोगे तो वो बंदा क्या करेगा कि आपको उस नंबर पे कॉल कर देगा, ठीक है। अगर आप ऐसा लिखोगे कि more information visit my office और ऑफिस का नंबर यहाँ, ऑफिस का जो एड्रेस है वो यहाँ पे अगर आप डाल दोगे तो उसको क्या हो गया, वो जैसे भी हाई लिखेगा तो डायरेक्टली उसको क्या है कि वो चला जाएगा मैसेज के more information visit my office और this my office office address करके। तो यहाँ पे रिप्लाई में डाल के यहाँ पे सिंपल सा आपको क्या करना है, सेव कर देना है, जिसकी वजह से आपका जो बिजनेस है वो बहुत अच्छी तरीके से रन करेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको जो बिजनेस whatsapp जो बिजनेस का जो भी प्रॉब्लम थी, catalogue category दोस्तों उसमें किस तरीके से क्विक क्विक रिप्लाई देने का और सारी चीज़ें उसमें catalogue कैसे लगाने का, एड्रेस कैसे ऐड करने का, अपना जो वर्किंग हर्स कैसे ऐड करने का, वो सारी प्रॉब्लम आपकी ये एक ही वीडियो में सॉल्व हो गई होगी। अगर सॉल्व हो गई है तो मेरे चैनल Anam Logic को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर जरूर करना, मुझे Instagram पे फॉलो करना और मेरा जो दूसरा चैनल है नॉलेज ऑफ आसिम उसके ऊपर भी विजिट करके उसे भी सब्सक्राइब जरूर करना। और दोस्तों ये जो प्रोफाइल है दोस्तों आपको कहाँ पे मिलेगी ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप जैसे ही ओपन करोगे तो ये जो आपको तो पता है कि whatsapp ओपन होएगा तो इस तरीके से आपको दिखाई देगा। यहाँ पे तीन डॉट का जो बटन आता है दोस्तों, इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो दोस्तों जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ बिजनेस टूल लिखा हुआ है, इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो ये डायरेक्टली आपको यहाँ पे शो करेगा। और इसके बाद का तो फंक्शन आपने वीडियो के स्टार्टिंग में ही देख लिया है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक आपके भाई के लिए बना देना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.